नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका NewZ World India में। मैं हूं आपके साथ प्रद्युम्न शर्मा। एक नजर डालते हैं पांच मिनट में पच्चीस खबरों पर। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पंडित दीनदयाल उपाध्याय की पुण्यतिथि के मौके पर भाजपा कार्यकर्ताओं और सांसदों को संबोधित किया। उन्होंने अपने संबोधन में कहा है कि भारत की विदेश नीति दबाव से मुक्त होकर राष्ट्र प्रथम की भावना से आगे बढ़ रही है। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह राज्यसभा में चीन सीमा विवाद और पूर्वी लद्दाख की मौजूदा स्थिति पर जानकारी उन्होंने दी है। रक्षा मंत्री ने कहा है कि मैं सदन से आग्रह करना चाहता हूं कि मेरे साथ संपूर्ण सदन हमारी सेनाओं की इन विषम एवं भीषण बर्फबारी की परिस्थितियों में भी शौर्य और वीरता के प्रदर्शन की प्रशंसा करे। और वहीं देश में कोरोना वायरस के दैनिक मामलों में उतार चढ़ाव का सिलसिला जारी है। पिछले 24 घंटे की बात करते हैं तो संक्रमण के 12,923 नए मामले सामने आए हैं और इसी दौरान 108 लोगों की मौत हो गई है। कांग्रेस के वरिष्ठ नेता गुलाम नबी आजाद ने कहा है कि अब उनकी इच्छा ना तो सांसद बनने की है और ना ही मंत्री पद चाहिए। इसके अलावा वो पार्टी में कोई भी पद लेना नहीं चाहते। हिसार में पुलिस नाके से चंद कदमों की दूरी पर बदमाशों ने एक शख्स की हत्या कर फरार हो गए हैं। पुलिस ने शव को पोस्टमार्टम के लिए भेजा, जांच पड़ताल शुरू की। पंजाब के एक होटल में प्रॉपर्टी कारोबारी ने जहर खाकर आत्महत्या कर ली है, जिसके बाद इलाके में हड़कंप मच गया है। आनन फानन में शख्स को अस्पताल में भर्ती कराया गया है, जहां डॉक्टर ने उसको मृत घोषित कर दिया है। फिलहाल पुलिस ने शव को पोस्टमार्टम के लिए भेजा, जांच पड़ताल की जा रही है। हरियाणा के दादरी में सात फरवरी को हुए बिंदर हत्याकांड को जिला पुलिस ने सुलझा लिया है। निर्दोष बिंदर की हत्या गलतफहमी में रोहतक एसटीएफ के हाथों हुई है। एसपी विनोद कुमार ने बताया कि आरोपी सिपाही को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। रेवाड़ी में बदमाशों ने एक शख्स को लाठी डंडों से पीटकर मौत के घाट उतार दिया है। मौके पर पहुंची पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर जांच पड़ताल शुरू की। गोरखपुर में पुलिस ने लूट और चोरी की वारदात करने वाले गिरोह का खुलासा किया है। मुठभेड़ के दौरान गिरोह के नौ गुर्गों को दबोचा गया है। इनकी निशानदेही पर लूट की रकम, चोरी का सामान बरामद किया गया। हमीरपुर में सेवानिवृत्त शिक्षक अपनी पत्नी के साथ तहसील गए थे, जहां टप्पेबाज ने उनके दो लाख पैंसठ हजार रुपए, चेकबुक समेत अन्य सरकारी दस्तावेज से भरा हुआ बैग लेकर फरार हो गया। वहीं अमृतसर में इकलौते बेटे की खुदकुशी से आहत होकर शख्स ने अपनी पत्नी को गोली मार दी और उसके बाद खुद को भी गोली मारकर जान दे दी है, जिसके बाद इलाके में हड़कंप मच गया। पुलिस ने शव को पोस्टमार्टम के लिए भेजा। उत्तर प्रदेश के गोरखपुर में मेडिकल स्टोर संचालक को असला सटाकर बदमाश आठ लाख रुपए लूटकर फरार हो गए हैं। पुलिस बदमाशों की तलाश में जुटी हुई है। और वहीं हरियाणा के जिंद में बारहवीं कक्षा के छात्र ने अपने स्कूल की ही ग्यारहवीं की छात्रा की वीडियो कॉल पर अश्लील वीडियो रिकॉर्ड कर सोशल मीडिया पर वायरल कर दी। इसके बाद महिला पुलिस ने आरोपी के खिलाफ मामला दर्ज किया, गिरफ्तार किया गया।
पंजाब में कांग्रेस और शिरोमणि अकाली दल के कार्यकर्ताओं के बीच खूनी भिड़ंत हो गई है। घटना में घायल दो कार्यकर्ताओं की मौत भी हो गई है। मामले की तफ्तीश पुलिस कर रही है। खबर मथुरा से है। बेखौफ बदमाशों ने एक महिला की दिन दहाड़े गोली मारकर हत्या कर दी है। वारदात को अंजाम देकर हमलावर मौके से फरार हो गए हैं। पुलिस अब पूरे मामले की छानबीन में जुटी हुई है। इस घटना से इलाके में दहशत का माहौल है। वाराणसी में इंटर कॉलेज के पुराने क्लासरूम में नर कंकाल मिलने से हड़कंप मच गया है। सूचना पर फॉरेंसिक टीम जांच कर रही है। जामताड़ा पुलिस ने सात साइबर अपराधियों को गिरफ्तार किया है। इन लोगों ने काफी लोगों से ठगी की है। ये लोग लॉकडाउन में अपने गांव आए हुए थे, लेकिन फिर लॉकडाउन खुलने के बाद वापस नहीं गए और साइबर क्राइम को अंजाम देने लगे। सीतापुर में सो रहे बुजुर्ग की उसके ही बेटे ने पाइप से ताबड़तोड़ प्रहार करके हत्या कर दी है। घटना की सूचना पाकर पुलिस मौके पर पहुंची है। शख्स को हिरासत में ले लिया गया है। दिल्ली के अलीपुर इलाके में अज्ञात हमलावरों ने एक युवक की गोलियां मारकर हत्या कर दी है। मौके से फरार हुए हैं। पुलिस ने मुकदमा दर्ज किया है। आगे की तफ्तीश की जा रही है। उत्तर प्रदेश के सीतापुर में एक वृद्ध किसान की पीट पीट कर हत्या कर दी गई है। इस वारदात के बाद पूरे इलाके में हड़कंप मच गया। पुलिस ने शव को पोस्टमार्टम के लिए भेजा। हरियाणा में एक पंद्रह साल की किशोरी के साथ चार बदमाशों ने सामूहिक बलात्कार किया है और फरार हो गए। पुलिस ने मुकदमा दर्ज किया, तलाश शुरू की। भोपाल में एक युवती का शव मिलने से इलाके में हड़कंप मच गया है। पुलिस ने शव को पोस्टमार्टम के लिए भेजा। ग्रामीणों से पूछताछ की जा रही है। और वहीं ईडी ने करीना कपूर के कजन और रीमा जैन के बेटे अरमान जैन को समन किया है। ईडी के अधिकारियों ने अरमान जैन के साउथ मुंबई स्थित घर पर छानबीन की है। हरियाणवी सिंगर और डांसर सपना चौधरी के खिलाफ दिल्ली पुलिस की आर्थिक अपराध शाखा ने धोखाधड़ी का मामला दर्ज किया। दिल्ली पुलिस के मुताबिक करीब चार करोड़ की धोखाधड़ी की शिकायत पर कार्रवाई की गई। विवादित शो बिग बॉस चौदह के फिनाले में अब ज्यादा दिन नहीं बचे हैं, जिसके चलते टिकट टू फिनाले टास्क खेला गया। खबरों की माने तो टिकट टू फिनाले का टास्क रुबीना दिलेक ने जीता। फिलहाल पांच मिनट पच्चीस खबरों में सिर्फ इतना ही। बने रहिए NewZ World India के साथ। नमस्कार।